हाई गाई तो कैसे आप सब लोग स्वागत है मेरा चैनल मिक्सलोजी मास्टर में आज मैं आपको पताने जाओंगा सिरफ के वारे में सिरफ बहुत तरह के होते हैं लेकिन आज हम बात करेंगे जो बेसिक सिरफ होता है यानि कि सिंपल सिरफ जो की शुगर कंटेंट से बनता ह बहुत से लोग का मानना है या बहुत से लोग इस बारे में जानते हैं कि सुगर सिरफ झिंपल सिरफ बोत आरसे में बट ऐसा नहीं है दोनों में बहुत से वेरेशन हैं जो की अपने इस वीडियो में हमें आपको बताऊंगा और ये शिरफ कैसे बनाए जाते हैं ये आप एक डीजकर वीडियो में सिंपल सिरप सिंपल सिरप मोस्टली आमेरिकन बार्स में यूज़ किया जाता है सिंपल शियानिगी सिंपल होता है जैसे देखने में लगता है कि यह जसलिक वाटर बट इस शिरप में की density कम होती है और ये ग्रेनवल सुगर से नहीं बना जाता ये बनाए जाता है क्रेमलाइस एक भिशे सिराफ सकर से बनाया जाता है उसमें क्रेमलाइस सब्सक्राइस कम होता है सुगर छो lagi आम तोर पहर-धर में देखने को मिलता है जो अपनी रोज मर रहा है और अपनी दिन चाय बनाते हैं या कोई भी दूसरी स्वीटनेस वारी चीजे बनाते हैं उसमें यूज किया जाते हैं ग्रेणुल सुगर्स शुगर केंड से बनता है और यह रिफैन सुगर्स बहुत ही ज्यादा मोटे होते हैं जो कि इस पिच्चर में देख सकते हैं जैसे कि लोग मानते हैं सुम्पल सिरफ और सुगर्स रिफ दोनों एक होते हैं बट ऐसा कुछ नहीं है दोनों अलग-अलग होते हैं रिफाइन शुगर की डेंसिटी जैसे मैंने बताए डेंसिटी कम होती है और सुगर्स रफ की लाइन में बहुत ही फ्लेवर के साथ क्रिएट किया जाता है और हमारे ड्रिंक्स में भी वेरेशन ला सकता है सपोस्स आप कोई क्लिरिप्रिकेशन कॉक्टेल बना रहे हैं और आपको देंसिटी नहीं चाहिए तो आप स्वीटनेस के तोर पर सिंपल सिरप यूज़ करेंगे और कूछ ऐसी कोक्टेल होते है जिनमें तेंसीटी की मात्रा जीदा चाहिए होता या जैड़ा फिक होती है तो हम उसमें चुह सीरफ यूज़ करेंगे में रिफाइन शुगर वॉसकर ये हमारा बन गया सिंपल सिरफ प्रयंड में वर्याठ Means यह भाद आनंतर यह है कि इन् यानि 500 ग्राम रिफाइन शुगर और 500 ml वाटर इसको गरम पानी में हम डिजॉल्व करके ये सिरफ तयार करते हैं सुगर शुगर के लिए 1 kg यानि कि 1 kg ग्रेनवर्ड शुगर और 500 वाटर यानि कि इसका इक्वल पाट डबल हो जाएगा according to refined sugar जो हम simple syrup बना रहे थे उसके मताबित इसको भी गरम पानी करकर उसमें ग्रेन्वर्ड शुगर को dissolve करके ये सिरफ तयार होता है तो ये process होता है रिपाइन शुगर के साथ और ग्रेन्वर्ड शुगर के साथ दोनों में अंतर बनाए रखकर हम ये सिरफ तयार करते हैं इसके अलावा एक और मित्स है या लोगों की मन में ज्यादा डाउट होते हैं कि गोमे सिरफ बहुत से रैसे बुक्स में देखा होगा वाहाँ पर किसी कॉक्तल में गोमे सिरफ यूज करता है और बहुत से लोग गोमे सिरफ को भी सिंपल या सुगल सिरफ मानते हैं बट यह बिल्कुल अलग है गॉम शिरप भी स्वीटनेस शिरप होता है इसमें अंतर यह होता है कि इसमें एडिबल गंश यानि जो की पेड़ से जो एडिबल गंश लेते हैं उसको सिरप या सिंपल सिरप के साथ आपको कितनी डेंसिटी चीए उस रिखेंगे कि यह कैसे बनाया जात है गॉम शिरप अगर आप सर्च मारेंगे तो एडिबल गंश मारना और उसमें देखना कि इसकी क्या-क्या खास्यत होती है हमारी बोडी के लिए और हमारी कॉक्टेल में क्या फ्लेवर देगा इसका फ्लेवर थोड़ा साथ टैनिन और कलर में थोड़ा अंबर कलर लाइट मेंड़ गर रख टेखना में थे उर वर ज biological ऐIP हमारी बोड़ा कि इसका फ्लेवर ने इसके लिएไป. झाल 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 आज मेरे वीडियो में सिम्पल सिर्फ सुगर सिर्फ और गौमे सिर्फ के बारे में आपने देखा रिफाइनि सुगर और केणोर सुगर को कैसे यूज में लाते हैं अपने से बनाने में जिए अलग अलग है शुगर शिरफ अलग है और कौमें शिरफ ये भी अलग है तो आपने देखा कि हमने इसको कैसे डिफाइन किया और किस तरीके से इसको प्रिपेर किया